मदपदेश के बढ़वाह विकासखंड के ग्राम बलवाडा में सरकार द्वारा किसानों के लिए 48 करण रोपे की लागत से माइक्रो सिचाई परियोजना के तहट पाइपलाइन बिच्छाई गई थी परियोजना किसानों के लिए अविश्राप साबित हो रही है योजना में 34 गाउं लावाम वित हो रहे थे लेकिन किसानों की फसले अब उसी पानी के करण बरबाद हो रही है बही पाइपलाइन जगह जगह से फूटी हुई है किसानों को खासा नुक्सान हो रहा है लाखो र किसानों ने प्रशासन पर लापरवाही का आरूप लगाया है तो बहीं किसानों ने आरूप लगाती है साफ कर दिया है क्या पर्योजना लाव के लिए आई है या घाटे के लिए यह सामने ही दिख रहा है है कर दो अपास चार भऐ हैं हम रटनाल मांचिलाल भगवान ťा मोहन मांचिलाल और भीम्तिंग मांचिलाल चारों केником के और पानी को सह गया है करीब दो भई उनके तो कहले कि एक एकल के फचरना है और दो बैंट के तो नस्त हो आपका सकरी कि पाद्स नस्त हूई जcomb थी पानी केफ से नहीं है। माइक्रोब वाय प्लैइन जो आई हुई एन अब गॉलो से तीजे वो पाइप लाई हमारे वीच खेत में फट गई और उसमें से पूरे खेत में पानीज पानी हो गया है मना साथार कई गर्वाऑ कपास की दो एकर की चारों भाईि वह निताना एक वह यह 20-25 फाम कपास के वह देरा कि वानके चलू कि आज अगए 2 लाक से उप नवार क्रिये और चारो बाई के भीचे खेत में पानी ये बाकित इसरे कि किसी के खेत में पानी नहीं गया हुए अपने अधिकारी उनको उसी रोज बता दिया फांच बजे जैसे लाव पाई प्लाइन पूटी था उनको बता भी दिया था उसके उपरान उन्होंने अभी तक कोई वार कोई नहीं आया है महां पे खेट देखने के किस लाइन फुटी कब ती कल पांच बजे सनी बार पांच बजे पुटी थी और सबेरे इतवार के रोज 11 बजे उन्होंने बंद करी पाइब लए पूरी नाइट पूरा पानी खेतों में गुमता रहा है क्या नाना आपका ब जो भी हमारे संबनेत अधिकारी हैं सब सुचना दे दीगे जो उनका जैसा निर्देश होगा वाइसा काम करेंगे